Hello welcome back to my YouTube channel. तो अगर आपको भी Facebook account delete करना है permanently, लेकिन आपको Facebook account delete करना नहीं आता, तो इसके लिए आप ये वीडियो कंप्लीट देख लो। ये वीडियो कंप्लीट देखने के बाद आप भी Facebook account delete करना सीख जाओगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Facebook account delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक को ओपन कर लेना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स पर भी क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर भी क्लिक करने के बाद यहाँ पास से आपको सामने बहुत सारा ऑप्शन खुल कर आएगा। सिंपली यहाँ पास से आपको पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देना है अकाउंट को डिलीट करने के लिए। पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ है अकाउंट सेटिंग, और अकाउंट सेटिंग के नीचे लिखा हुआ है password and security, personal details, your your information and permission. तो सिंपली यहाँ पास से आपको पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ है contact info, birthday, identity verification और लास्ट में लिखा हुआ है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। तो यहाँ पास से आपको अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ है डीएक्टिवेशन और डिलीशन। सिंपली यहाँ पर से आपको डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पास से आपको अपनी प्रोफाइल पर भी क्लिक कर देना है। प्रोफाइल पर भी क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ डीएक्टिवेशन और डिलीशंस your Facebook account. तो यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ है डीएक्टिवेट अकाउंट और इसके नीचे लिखा हुआ डिलीट अकाउंट। तो आपको डिलीट करना था ना, डिलीट करने के लिए आपको डिलीट पर डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर से परमिशन पूछ रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है I spend too much time on Facebook और इसके नीचे लिखा हुआ है I have a privacy concern और इसके नीचे लिखा हुआ है I don't feel safe on Facebook, my account has hacked और इसके नीचे लिखा हुआ है I no longer find Facebook useful. इसका मतलब ये है कि यहाँ पास से आप कोई भी रीज़न दे सकते हो। तो मैं यहाँ पास दे देता हूँ ये reason, I have a privacy concern. तो मैं इस रीज़न पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ है permanently delete अकाउंट। तो यहाँ पास आपको हल्का सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है for your security please re enter your password to to continue. तो यहाँ पास से आपको अपने आईडी का पासवर्ड डाल देना है। तो यहाँ से अपने आईडी का पासवर्ड डाल देता हूँ। तो पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है।
कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कंफर्म permanently अकाउंट डिलीशन। तो सिंपली यहाँ पास से आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ मैं डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देता हूँ। डिलीट अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पास हल्का सा लोडिंग लेगा, जैसे यहाँ पर मेरी लोडिंग ले रहा है। तो लोडिंग लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा ऑटोमेटिकली यहाँ पर से बैक आ चुका है। मैं फिर से अपने फेसबुक को ओपन करता हूँ। फेसबुक को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मेरी आईडी लॉगआउट हो चुकी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट डिलीट हो चुका है। तो अकाउंट को डिलीट हो जाने के बाद आपको 30 दिन तक अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। अगर आप उसको लॉगिन कर लोगे तो आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा। तो अकाउंट डिलीट करने के बाद आपको 30 दिन तक अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं करना। जब उसको लॉगिन नहीं करोगे तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा permanently. तो इस तरह से आप भी facebook account delete कर सकते हो permanently.